बुल्ली बुल्ली सौन आज एक उरानिक कबरिस्थान जाने वाले हूँ क्योंकि उस कबरिस्थान में सौन का एक चचेरा भाई है जो एक दिन सौन से मिलने के लिए उनका घर आ रहा था तभी अचानाक से नास्ते पर उनकी एक से दिन हो जाते हैं और फिर उनकी मौत वही पर हो जाते हैं जिसके करन बुल्ली बुल्ली शौन को बहुत जाता दुख हुआ लेकिन उनकी जनाजा में नहीं जा पाएं क्योंकि उनका घर यहां से करीब आट नौसों किलोमीटर दोरी पर हैं इसलिए गुल्ली बुल्ली शौन का सोचना ये है कि उनका जनाजा में तो हम लोग नहीं जा पाएं लेकिन उनका कबर तो कभी भी जाकर देख सकते हैं ना गुल्ली बुल्ली शौन ये करकर पुरानी कबर स्थान के तरफ जाने लगते हैं लेकिन गुल्य गुल्य शॉन को सायद ये पता नहीं है कि जो लोग एक्सिडन से मरते हैं या फिर पहावों से गिर कर उनकी आत्मा इधर उधर भटकते रहते हैं यानि कि उनकी सरेथ भोतों में बदल जाते हैं और फिर वोही गोट लोगों को जान से मार देते हैं। इसलिए रात में कब्रिस्थान जाना कोई खत्रे से कम नहीं है। अगर रात में कोई कब्रिस्थान गल्स्थी से भी चला गया, तो उनकी जिन्दा लोटना नामुम्किन है। इस बात से गुल्ली बुल्ली सौन को बिल्कुल ही पता नहीं है। थोरी देर बात गुल्ली बुल्ली सौन कब्रिस्थान के पास पहुंची जाते हैं। कब्रिस्थान के बाहार गारी खरा करके कब्रिस्थान के अंदर चले जाते हैं। लेकिन वहां जाकर के देखता है, तो बहुत सारा कबर एक ही जैसे हैं, और इन में से कौन सी कबर, सौन का चचेरा भाई का आए, इन लोगों को खुद मालम नहीं है, क्योंकि ये लोग जनाजा में तो आया ही नहीं था, तो फिर इन लोगों को मालम कैसे होगा? अभी शौन कहता है, बुली बुली हमें एक काम करना चाहिए, क्योंकि हम लोग तो यहाँ पर आ रहे हैं, लेकिन कोन सी कबर उनका है, ये तो हम लोगों को मालम नहीं है, तो एक काम करते हैं, सारी कबरों की धकन हटा कर देखते हैं, उससे हमें पता लग जाएगा, कि हमारा चचेरा भाय किस में हैं जब आए हैं तो किसी भी हाग से, और जाहिकितों भी रात हो धाये, उनसे मिलकर ही जाएंगे, हा सौन, तुम विल्कुन सही कहते हो, जब आए है तो मिलकर ही जायेंगे, गुली गुली सौन ये कहकर एक कबर की डगकल हटाने लगते हैं तभी अचानक से कब्रिस्थान से किसी का रोने की अवार सुनाए देती है गुली कहता है शौन हमें लगता है कि कब्रिस्थान में पोई खुसा हुआ है या तो हो सकता है उनका पैट्रों खतम हो गया है या तो फिर उनका कारी खराफ हो गया है हमें जाकर देखना चाहिए क्योंकि किसी का मदद करना ये इंसानों का ताँ है किसी भूत का नहीं इसलिए हमें आगा जाकर देखना चाहिए कि आखिर इतनी रात में कोन फसा हुआ है कविस्थान में गुल्ली-बुल्ली सॉन यह किलिकर वो आवाज की और जाने लगता है कविस्थान की बीचो पीच आते ही गुल्ली-बुल्ली सॉन को चारों तरब से चीखने की आवाज समय देता है तभी अचान fodं का नजर एक कबर पर परते हैं देखता है तो उस कबर का रगका प्ने आप हट रहा है और उस कबर से चुरैन निकल रहा है गुली बुली शौन थेखकर बहुत जादा डर जाते है तभी वो चुरैन बहुत जो से चीखती है पर ये क्या इस चुरेल का चीज पे ही सारी कबरों का ढगकल अपने आप हट गया और पिर सभी कबर से अलग-अलग बहुत निकलने लगे ये सब नजारा देखकर बुल्ली-बुल्ली सौन का तो हलात खराप हो जाते हैं झाल